वन एम जी और सलाहकार आरोग्य सेतु सीधे जुड़ चुके हैं। आपसे आग्रह है कि आज आप एक घंटे तक इंडिया न्यूज से कहीं जाइएगा मत। कोरोना से जिंदगी से जंग की बात है और Prashant Tandon साहब के साथ साथ मेरे साथ पांच से छह और ऐसे विशिष्ट मेहमान जुड़ेंगे जो आपको बताएंगे कि आखिर इससे बचाव के लिए ये ऐप कितना कारगर होगा। प्रशांत जी, आपका इंडिया न्यूज में बहुत बहुत स्वागत है। इस समय सारा देश जानना चाहता है, प्रधानमंत्री ने अपील की है कि आरोग्य सेतु ऐप आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करें। आखिर इसलिए डाउनलोड करना कितना महत्वपूर्ण है प्रशांत जी?
हाँ जी, ये आरोग्य सेतु ऐप एक बहुत ही इफेक्टिव ज़रूरी एक आ, हमारा शस्त्र है कोरोना के अगेंस्ट। कोरोना में एक चीज जानना बहुत जरूरी है कि कोरोना की कोई दवाई नहीं है अभी, कोई वैक्सीन नहीं, कोई दवाई नहीं। इसका एक ही इलाज है, वो है कि इस वायरस को आइसोलेट किया जाए। वायरस को आइसोलेट कैसे किया जाता है कि जो जो संक्रमित है, जो जो इन्फेक्टेड है, उनको आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है, उनको ट्रेस करना बहुत जरूरी है और फिर उनको ट्रीट करना बहुत जरूरी है। पहला स्टेप है उनको आइडेंटिफाई कैसे करें। आरोग्य सेतु उस चीज में एक एक सबसे ज्यादा इफेक्टिव वेपन जो हमारे पास है वो ही है कि हम इस वायरस को ढूंढ पाएंगे, आइसोलेट कर पाएंगे, तभी हम ये जंग जीतेंगे।
जी प्रशांत जी, एक और चीज, अगर ये ऐप जब डाउनलोड किया जाए तो इसमें ऐसी कौन सी मुख्यतः बातों का ध्यान रखना चाहिए? एक तो ये मोबाइल नंबर मांगता है और उसके अलावा लोगों के मन में कई सारी शंकाएं हैं। मैं आपसे आग्रह करता हूं प्रशांत जी कि आप एक एक कर सारी जो शंकाएं हैं, गलत फहमियां हैं इस ऐप को डाउनलोड करने को लेकर, आप इसका निवारण करें। इस समय इंडिया न्यूज देख रहे लाखों करोड़ों दर्शक आपसे ये जानना और सुनना चाहते हैं। प्रशांत जी।
बहुत अच्छा सवाल, और ये बहुत जरूरी है कि लोगों को समझ में आ जाए कि ये एक अच्छी ऐप उनके फायदे की ही ऐप है और ये एक माध्यम है कि कम्युनिटी इकट्ठे टेक्नोलॉजी के साथ कोरोना से लड़ेगी। नाउ क्या क्या लोगों के मन में शंकाएं हैं, मैं उनको अभी दूर कर देता हूँ। बहुत लोगों को शंका है कि हमारा क्या क्या डेटा जा रहा है और कहाँ जा रहा है। तो इस ऐप में जिस तरह से इसको डिजाइन किया गया है, प्राइवेसी फर्स्ट डिजाइन है, जिसका मतलब है आपसे आपका नाम, फोन नंबर, एज और जेंडर के अलावा हम कुछ नहीं पूछते हैं। आपकी सारी इंफॉर्मेशन जो है लोकेशन की, वो आपके फोन पर ही रहती है, कहीं किसी सर्वर पे नहीं जाती।
जब तक कोई इन्फेक्टेड नहीं पाया गया। जब कोई इन्फेक्टेड पाया जाता है तो उसका डेटा इंक्रिप्टेड सर्वर में जाता है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का सर्वर है, और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सर्वर से मैसेज जाता है उन सभी लोगों को जिनके टच में आए होंगे इन्फेक्टेड सज्जन जो भी होंगे, आ, उन सबको एक मैसेज जाता है कि आ, अब आप शायद किसी के पास आए थे जो इन्फेक्टेड पाए गए। तो डेटा जो है बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, एक्सेप्ट फॉर इन्फेक्टेड सिचुएशन। और इन्फेक्टेड सिचुएशन में भी सिर्फ आपके डिवाइस का I D जाता है सर्वर में और कुछ नहीं, और बाकी किसी की भी इंफॉर्मेशन आपके फोन से बाहर नहीं जाती। दूसरी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात इसमें, जितना भी डेटा है आ, आपके फोन पे भी जो रिकॉर्ड होता है वो तीस दिन के बाद डिलीट कर दिया जाता है, ऑटो डिलीट है इसमें सिस्टम में बनाया गया है। और अगर आप एकदम ठीक है तो तीस दिन में होता है, और अगर आप इन्फेक्टेड या एट रिस्क हैं तो साठ दिन में होता है। तो जिस तरह से डिजाइन किया गया ये एक एक्चुअली बहुत बड़ी इनोवेशन है कि हमने सबसे पहला ख्याल ये रखा कि इसका सिवाय कोरोना के आ, की बैटल के, के अलावा और कोई यूज का चांस ही ना हो, और डिजाइन उस हिसाब से किया गया है। तो निश्चिंत होके लोगों को डाउनलोड करना चाहिए। और आप अगर देखेंगे सोशल मीडिया में, अगर फेसबुक देखे, व्हाट्सएप देखे, गूगल देखे, लोग इतना डेटा वहां शेयर कर देते हैं ऐसे ही बिना सोचे। यहाँ पे एक जंग में अपनी भूमिका निभाने के लिए सिर्फ आपके डिवाइस का I D ही एक मांगा जा रहा है, जो भी, और आपके वो वाला डेटा भी सिर्फ तीस दिन के लिए मांगा जा रहा है और फिर डिलीट हो जाता है। देश के लिए इतना तो मेरे ख्याल से कर ही सकते हैं सब।
लेकिन प्रशांत जी, क्या लोग इसे एंड्रॉइड और आईफोन दोनों में डाउनलोड कर सकते हैं? मैं आपसे आग्रह करता हूं फिर एक बार, वो जो तमाम बारीकियां हैं, तमाम जो तकनीकी पहलू हैं, मैं चाहता हूं कि आप उसको एक एक कर समझाएं। हालांकि India news स्क्रीन पर यह बता रहा है कि यह ऐप आखिर कैसे डाउनलोड किया जा सकता है। प्रशांत जी।
हाँ जी, तो आ, एक तो एंड्रॉयड, आईओएस दोनों पे ये डाउनलोड किया जा सकता है, तो किसी भी स्मार्टफोन पे ये ऐप चलेगा। तो डाउनलोड करना बहुत आसान है। आप डाउनलोड करके वो आपसे सिर्फ आपका फोन नंबर और आपका आ, आपको एक डायग्नोस्टिक टेस्ट भी देगा जो आई सी एम आर का सर्टिफाइड टेस्ट है, जिससे ये पता चलेगा आपको कि आप कितने रिस्क पे हैं अभी, बेसिस आपकी जो अभी करंट सिचुएशन है। तो इस तरह से सबसे पहले तो इंफॉर्मेशन दी जाती है और डाउनलोड की जाती है। ऐप दस लैंग्वेजेस में है और अभी और लैंग्वेजेस भी ऐड करी जा रही है। तो आ, आ, अब इसकी टेक्नोलॉजी किस तरह से यूज होती है, ये ब्लूटूथ और जी पी एस टेक्नोलॉजी यूज करता है। ब्लूटूथ से क्या होता है, आपके आसपास, आपके फोन के आसपास जो भी आया, आप और मैं जैसे आज मिले, अगर हम इन पर्सन अगर मिले और चार दिन पांच दिन बाद मैं डायग्नोज हो गया पॉजिटिव, अब आपको आपके फोन पे वार्निंग आ जाती है कि आप किसी से मिले थे, नाम नहीं आता, किसी के पास नाम नहीं आता, बट ये वार्निंग आती है कि आप किसी से पिछले चौदह दिन में मिले थे जो अब पॉजिटिव पाए गए हैं, तो अब आपको आपका ख्याल रखना जरूरी है, क्योंकि थोड़ा सा चांस है कि आप इन्फेक्ट हो गए हों। और ये बीमारी ऐसी है कि इन्फेक्ट होने पे क्या होता है कि इन्फेक्ट होने से बीमार होना जरूरी नहीं है, इन्फेक्ट होने से आप कैरियर भी हो सकते हैं जो दूसरों को बीमार कर दें जबकि खुद को ना करे। तो ये जानना बहुत जरूरी है आपको कि कहीं आपके अंदर इन्फेक्शन आई तो नहीं है, और अगर आई है तो आइसोलेशन का और क्वारंटाइन का, सेल्फ क्वारंटाइन का प्रिंसिपल आपको भी अपने ऊपर रखना लगाना चाहिए। आपको पता तो चले तो ये आपको बताएगा और आपको सहूलतें देगा कि अब आपको करना क्या है, डॉक्टर से मिलना है कि टेस्ट कराना है कि बस घर पे क्वारंटाइन होना है। तो ये सब टेक्नोलॉजी का एक बहुत ही इनोवेटिव यूज केस है। आ, कल ही वर्ल्ड बैंक ने भी इसकी सराहना की है कि ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग वेपन इंडिया ने बनाया है कोरोना के अगेंस्ट।
जी प्रशांत जी, जहां तक मुझे स्मरण आता है और जो मेरी जानकारी है उसके मुताबिक दक्षिण कोरिया और जापान ने इसका जो सदुपयोग किया है उसके बाद भारत ही एक ऐसा देश है जो ऐसा लगता है कि कोरोना के नियंत्रण में इस तरह का ऐप सबसे बड़ी भूमिका निभा सकता है। एक और बात प्रशांत जी जो मन में आ रही है और मुझे ऐसा लगता है कि इस समय जो लाखों करोड़ों दर्शक टीवी देख रहे हैं, इंडिया न्यूज देख रहे हैं, उनके मन में भी ये चल रहा होगा कि अगर आरोग्य सेतु ऐप आप चाहे एंड्रॉइड या आईफोन में अगर आप डाउनलोड करते हैं तो क्या आपको ये जानकारी देगा कि आखिर कोरोना पॉजिटिव मरीज आपसे कितनी दूरी पर है, आपके कितने करीब है, आपको कितने दूर रहना है? प्रशांत जी।
तो ये इस आपको ये इंफॉर्मेशन देगा कि आप किसी hotspot के पास तो नहीं है, किसी का भी नाम या आ, आ, किसी का स्पेसिफिक डिटेल आपको नहीं मिलता, पर वो जानने की जरूरत भी नहीं है। आपको बस ये जानने की जरूरत है कि आप रिस्क पे हैं कि नहीं, क्योंकि प्राइवेसी भी बहुत इंपॉर्टेंट है और हमने उसके हिसाब से, तो आप ये नहीं देख, देखेंगे कि आपके साथ खड़ा हुआ आ, पर्सन संक्रमित है कि नहीं, पर आपको ये जरूर पता होगा कि आप किसी से तो मिले जो कि संक्रमित पाए गए। तो क्योंकि ये जरूरी होता है प्राइवेसी के लिए, तो उसका ख्याल रखा गया है। अच्छा, मैं एक बात और ऐड करता हूँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, इस ऐप में जो भी डेटा की जरूरत होगी वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सेल्यूलर कंपनीज के के जरिए आपको फ्री पड़ेगा, इसका कोई चार्ज नहीं लगेगा डेटा यूज का। तो गवर्नमेंट ने सा, सारी मोबाइल कंपनियों के साथ बात करके ये डेटा फ्री करवा दिया है यूजर को। तो आप निश्चिंत होके, ये नहीं है कि आपके फोन में डेटा खाएगा या आपको इसका इसको यूज करने के पैसे लगेंगे। तो ये भी एक बहुत जरूरी तकनीकी चीज आ, मैं आपके जरिए सबको बताना चाहूंगा कि निश्चिंत होके डाउनलोड कीजिए ये ऐप। इसमें ना आपका कोई खर्चा है, इसमें आप देश सेवा में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और आपको कोई डर की बात ही नहीं है, सिर्फ फायदा ही कराएगा आपका।
जी प्रशांत जी, आप इंडिया न्यूज पर जुड़े और तमाम जानकारी आपने साझा की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी Corona Warrior से कम नहीं, जो इस ऐप को लेकर आप लोग जो जागरूकता फैला रहे हैं, जो लगातार दिन रात जुटे हुए हैं, उसके लिए आप भी अपने आप में एक Corona Warrior हैं।